कद्दू की तीर्थ यात्रा। हमारे यहाँ तीर्थ यात्रा का बहुत ही महत्व है। पहले के समय यात्रा में जाना बहुत कठिन था। पैदल या तो बैलगाड़ी में यात्रा की जाती थी। थोड़े थोड़े अंतर पे रुकना होता था। विविध प्रकार के लोगों से मिलना होता था। समाज का दर्शन होता था। विविध बोली और विविध रीति रिवाज से परिचय होता था। कई कठिनाइयों से गुजरना पड़ता, कई अनुभव भी प्राप्त होते थे। एक बार तीर्थ यात्रा पर जाने वाले लोगों का संघ संत तुकाराम जी के पास जाकर उनके साथ चलने की प्रार्थना की। तुकाराम जी ने अपनी असमर्थता बताई। उन्होंने तीर्थ यात्रियों को एक कड़वा कद्दू देते हुए कहा, मैं तो आप लोगों के साथ नहीं आ सकता, लेकिन आप इस कद्दू को साथ ले जाइए और जहाँ जहाँ भी स्नान करें, इसे भी पवित्र जल में स्नान करा लाएँ। लोगों ने उनके गुणार्थ पे गौर किए बिना ही वह कद्दू ले लिया और जहाँ जहाँ गए स्नान किया वहाँ वहाँ स्नान करवाया। मंदिर में जाकर दर्शन किया तो उसे भी दर्शन करवाया। ऐसे यात्रा पूरी होते सब वापस आए और उन लोगों ने वह कद्दू संत जी को दे दिया। तुकाराम जी ने सभी यात्रियों को प्रीति भोज पर आमंत्रित किया। तीर्थ यात्रियों को विविध पकवान परोसे गए। तीर्थ में घूमकर आए हुए कद्दू की सब्ज़ी विशेष रूप से बनाई गई थी। सभी यात्रियों ने खाना शुरू किया और सबने कहा कि यह सब्ज़ी कड़वी है। तुकाराम जी ने आश्चर्य बताते हुए कहा कि यह उसी कद्दू से बनी है जो तीर्थ स्नान कर कर आया है। बेशक यह तीर्थ पाटन के पूर्व कड़वा था, मगर तीर्थ दर्शन तथा स्नान के बाद भी इसमें कड़वाहट है। यह सुन सभी यात्रियों को समझ आ गया कि हमने तीर्थ याटन तो कर लिया, लेकिन अपने मन को एवं स्वभाव को सुधारा नहीं। हम भी एक कड़वे कद्दू जैसे कड़वे रहकर वापस आए हैं। यह कहानी हमें यह बताती है, केवल तन ही नहीं, मन को भी साफ रखना चाहिए।